तो दोस्तों अब finally money in the bank 2022 खत्म हो चुका है और Austin Theory mister Money in the Bank बन चुके हैं। Austin Theory के बारे में किसी ने भी नहीं सोचा था कि Austin Theory अपना यूनाइटेड स्टेट टाइटल को हार के मनी इन the bank के विनर बनेंगे। जब एडम पियर्स ने यह अनाउंस किया कि वो एक और प्लेयर को money in the bank match में ऐड करना चाहते हैं तो सबको यही सोच रहे थे कि जॉन सीना होंगे, the fiend होंगे, कोडी रोड्स होंगे या कोई और अच्छे सुपरस्टार होंगे, लेकिन एडम पियर्स ने ऐड किया Austin Theory को और Austin Theory बन गए mister Money in the Bank 2022। यानी कि अब Austin Theory कभी भी roman reigns के ऊपर अपने बैग को कैश इन कर सकते हैं और बन सकते हैं undisputed WWE universal champion. Austin Theory की इस विक्ट्री को लेके wwe fans काफी शॉक में है और wwe superstar भी शॉक में है कि कैसे Austin Theory इतने कम टाइम में आके wwe में money in the bank match के विनर बन गए। Austin Theory की इस विक्ट्री को लेके the beast incarnate Brock Lesnar ने भी रिएक्ट किया है। अब brock lesnar ने क्या रिएक्ट किया है और brock lesnar ने Austin Theory के बारे में क्या बोला है, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों, अब करते वीडियो को शुरू और जानते हैं कि the beast incarnate Brock Lesnar ने Austin Theory की money in the bank victory को लेकर क्या बोला है। अगर आप लोगों को याद नहीं होगा तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि the beast incarnate Brock Lesnar ने दो बार Austin Theory के ऊपर अटैक किया है, एक बार रॉ में और दूसरी बार एलिमिनेशन चेंबर में, और दोनों बार brock lesnar ने Austin Theory को बहुत मारा है। जब Austin Theory से यह पूछा गया कि वो brock lesnar से डरते हैं कि नहीं, तो Austin Theory ने कहा कि मैं brock lesnar से डरता नहीं हूं और मुझे जब भी मौका मिलेगा मैं the beast incarnate के साथ रिंग में जाऊंगा और brock lesnar को हरा के ये साबित कर दूंगा कि मैं उससे ज्यादा बेस्ट हूं। सब कोई जानते हैं कि summerslam 2022 में roman reigns versus brock lesnar का मैच होने वाला है और money in the bank match के विनर इस उम्मीद में थे कि वो अपने बैग को कैश इन करेंगे इसी मैच में। अब Austin Theory Money in the Bank match के विनर बन चुके हैं, यानी कि mister Money in the Bank बन चुके हैं, तो वो अपने बैग को कैश इन करने के लिए summerslam 2022 का इंतजार करेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि brock lesnar ने Austin Theory के ऊपर क्या रिएक्शन दिया है। brock lesnar ने Austin Theory को यह कहा है कि मैं तो roman reigns को summerslam 2022 में हरा दूंगा और मैं बनूंगा undisputed WWE universal champion, लेकिन अगर उसके बाद तुम वहां पर आते हो और मुझ पे अपने money in the bank cash in करने की कोशिश करते हो तो तुम्हारा दिमाग खराब ही हो जाएगा, तब तुम ऐसा करोगे, क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो जो मार मैंने तुम्हें एलिमिनेशन चैम्बर में लगाई थी उससे भी ज्यादा बुरी हालत मैं तुम्हारी उस वक्त करूंगा जब तुम money in the bank cash in करने के लिए आओगे। brock lesnar ने Austin Theory को धमकी देते हुए ये कहा है कि तुम कभी भी ऐसी कोशिश मत करना और कभी भी मुझ पे अपना money in the bank cash in करने की कोशिश मत करना। brock lesnar ने Austin Theory को ये धमकी तो दे दी है, लेकिन दोस्तों आप लोग कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या Austin Theory brock lesnar के ऊपर money in the bank cash in करने की हिम्मत कर पाएंगे या नहीं। और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों thank you and good bye.